आप सभी का आज अंतिम क्लास में पुने स्वाकत अफिरंद्द थोड़ा सा लेट हुआ, वो इसलिए हुआ ताकि आपको याद रहे कि यह मानब शर्मा ही है, अगर लेट नहीं हो तो फिर आपको डाउट हो जाए कि मानब शर्मा है या नहीं है, थोड़ा सा लेट हुआ, औ सबसे बड़ी आवात ये कि आप इतनी बड़ी संख्या में अभी भी आए हैं जबकि इसलिए में रीट का महौल है और आपका सब कुछ हो चुका, विध्यारती अप तक कहा हो जा चुका होता है, कई ओनलाइन विध्यारती हैं, उनके ही फोन आये थे, और Actually किया है कि course तो हमारा हो चुका है, पहले मैं आप से कुछ course के बारे में बाते करूँगा, कुछ खास बाते मुझे आपके साथ सेर करनी है, एक तो क्या है कि जो Teaching Method है, क्या slection बिदिया है, इसको क्या है, जल्दी ही, आप या तो मेरे यूट्यूपर या मिशन के यूट्यूपर या मेरे एप के द्वारा या मिशन के एप के द्वारा कैसे भी इसे आप रेगुलर पढ़ेंगे ओल्लाइन, सिक्षन विदी दिर असल के 20 दिन का सब्जेक्ट है कितने दिन लगेगे 20 दे, ये कम से कम है minimum अगर रच के पढ़ाओ तो ज्यादा भी लगता है 20 दे, कम से कम सिक्षन विदी आपको सेकिंड गेड़ की पढ़नी है और उसके बाद में इनकी क्विशन जो है ना MCQs, Multiple Choice Questions ये आपको मैं अभी जल्दी हल करवाँगा संभवत है हमारा जो स्केड का कुछ टॉपिक्स जो बच रहे थे पुराने विद्यारतियों के वो Tuesday तक या Monday तक क्लियर हो जाएगा तो असे सिती में Monday Tuesday तक क्लियर हो जाने के बाद मेरे पास जो दो से चार का समय ये खाली है और हमारे कुछ बैचे जो और भी खतम हो जाएंगे रीट बगरे के जो चल रहे हैं तो वो सारा जो टाइम मिलेगा वो आपके लिए स्पेंड होगा तो उसमें आप उनलाइन चुकि आप मुझे जुड़े रहें अगर आपने मुझे अपना नंबर दिया हुआ है जैसे कि आपके पास मेसेज आता है तो मैं आपको 100% उसका लिंक रोज भेजूँगा जो भी हम पढ़ाएंगे वो भी आपको रोज भेजेंगे और अगर कहीं पर आवशकता पढ़ी तो अपने एप पर जो मेरे पैड कोर्से चलते हैं उन पर हम जो पैसा लेते हैं उतकी बजाए आपको हम निशुल कुस में एंट्री देंगे और पूरा कोर्स आपको complete सिक्षन विदी और उसके multiple choice की शेट यह सारा हम आपको इतना ढंक से देंगे कि सिक्षन विदी को आपको बस सामने नहीं रहूंगा आपके ओनलाइन रहेगा सारा एक सारा लेकिन सिक्षन विदी को आप इतना अच्छे से सीख जाएंगे कि आने वाली जो आपके रीट की एक्जाम है उसमें सिक्षन विदी को कोई डर आपको नहीं होने वाला चाहिए आपने अब तक कैसी भी पढ़ी हो नहीं पढ़ी हो पहले बस अभी क्यूजदे से प्रक्रिया सुरू हो जाएगी तो पहले चीज तो आपको जो यहां पर बुलाया उसका उद्देश ये था कि कुछ बाते आपसे करने थी और उसी तथ्य में पहला तथ्य यह है कि टीचिंग मेथड़ पर जोड़दार काम क्यूजदे से सुरू हो जाएगा ये क्लासेज दो-दो गंटे की लंबी भी आपको मिल सकती है एक एक गंटे की मिल सकती है साथ में क्यूश्चन्स भी विलेंगे और अभी विदिन फाइब डेज जो है विदिन फाइब डेज मेरा जो हिंदी साहित्ती का इतियास है वो हिंदी साहित्ती का इतियास और टीचिंग मेथड़ की इसकी जो क्यूश्चन है पहला काम तो हम क्या कि मिशन के थिरू करते हैं तो कभी काम होता है वो पहला मिशन के एप से करते हैं लेकिन कभी-कभी मैं अपने ऑन-लाइन एप से भी आता हूँ अपने मोबाइल एप जो काभियान वह से भी आता हूँ मिशन से जुड़े रहें जातर चीजह आपको मिशन से मिल जाएगी mission पे YouTube पे आकर के mission पे online आकर के हम आपको बढ़ा देंगे कभी कभी क्या होता है कि मैं घर पे होता हूँ तो मुझे यहां तक आने में थोड़ा सा SS महसूस करता हूँ तो मुझे लगता है कि मैं वही सिक्ष कर देता हूँ ये काम तो वहाँ से मिल जाएगी लेकिन कुल मिलाके teaching method पे हम आपको कुछ multiple choice question और करवाएंगे वो इसलिए करवाएंगे ताकि आपकी जो practice है वो read के अनुकुल हो सके और read का जो syllabus है वो लगबग great second का syllabus है सुरा यह जो आधुनिक गद्य है इसकी PDF notes हमने आपको दिये थे और उसके अधार पे हमने आपको कराया था वहाँ पे आपको एक सलाह हमने दी थी कि आप लोगों को जो जो important tick लगवाया है उनको गहराई से पढ़ें उससे बाहर कुछ आने वाला नहीं है फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत होई तो हम लोग के अभी जल्दी दोतिन दिन में इस पे online शाम को आकरके और इसको लिखित में भी पढ़ाने वाले हैं तो लिखित में जो पढ़ाएंगे तो उससे में भी पढ़ाएंगे तो वही जो आपको पढ़ाया है पहले लेकिन क्या थोड़ी बाते ज़्यादा करेंगे कि इसमें ये पात्र ऐसा है इस कहानी का ये कथाना कैसा है तो कुल मिला कि क्या है वो कहानी से संबंदित बाते हैं उन पात्रों संबंदित बाते हैं उसका उद्देश ही किया है, उससे संबंदी तर्थी ज़्यादा बात की जाए है। आपको मालों कोई उपन्यास समझाया, तो जो इंपोर्टेंट उपन्यास है, उस पर दो लाइन, तीर लाइन लिखा दी, या लिखी हुई है। लेकिन सेस पर बहुत ज़्यादा लिखा हुआ नहीं है, तो क्या कई चीज़े ऐसे होती जो नेट जी आरेफ को टच करती है, इसलिए हमने आपको सेक्रिंड गेर्ड में उसको बताया है नहीं, नेट जी आरेफ की चीज़े ग्रेफ से दूर रखिए, सेक्रिंड से दूर गद्य की, आदुने गद्य में अभी संस्वनन जो है न, वो आपके पास एक दिन में आजाएगा, संस्वनन का एक वीडियो मिशन से लॉंच करेंगे, और वहां से आपको आजाएगा, संस्वनन वाला टॉपिक आपका थोड़ा सा छूटा हुआ है उस जगे से, ठीक है, वो याद भी है, हिंदी साहित्य का इतियास आपको बहुत अच्छे से हमने कराया है, कहीं से कोई कमी यहाँ पर रखी नहीं है, बस आप से यह उमीद है, कि आपको जो पढ़ाया है वो पढ़ें, जितना आपको याद कराया है उतना याद करें, इसको बार बार पढ़ें, प्रस्टन important मैंसे आने होते हैं लेकिन कहीं से ही आ जाता है होता ही है کہ जैसे यह line इस साल important नहीं लगवाई भो이 line इस साल exam में आ गए तो अगली साल वो important हो जाती है तो assist में कैंने हिंदी साय environmental गेथियाश आपको बहुत गैराई से पढ़ाया तो इसको पूरा आप इतना ही deeply पढ़नने जितने deeply आपको हमने पढ़ाया है ये आप शुरुआस से पढ़ते आये थे तो आपको याद भी काफी होगा मैंने लिगता है इसको याद भी काफी होगा तो इसके उपर आपको knowledge भी और थोड़ा सा इसको ज्याधा करना आधी काल से प्रश्ण थोड़ा कम हाते हैं बक्ति काल में प्रश्ण उसंख्या बढ़ने लगती है निती काल के प्रश्ण मेल करने वाले ज़्यादा होते हैं तो तुलनाप्ना रूप से पढ़ना रिती काल को और आधुनिक काल सबसे ज़्यादा पूछा जाता है तो जैसे तीन कालों को पढ़ो उसमें जितना समय दो आधुनिक काल में उसका डबल देना पढ़ेगा क्योंकि आधुनिक पद्धी भी है और आधुनिक गद्धी भी है तो आधुनी काल थोड़ा सा ज़्यादा डीपली बढ़ना ये प्लान मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि हमारा कोई भी विद्यारती जब टॉपर्स के लिश्ट टिकले तो उसमें मौजूद होना चाहिए और उसके लिए आपको आधुनी काल पे ज़्यादा फोकस करना है से आपका पहले पढ़ाय हुआ है तो दोनों किताबे आ रही है ना भी हिंदी साइट का इतियास उसमें लगबख 4500 प्रस्ट है और हिंदी सिक्षन विदी ने उसमें 2000 प्रस्ट है हिंदी साहित के इत्यास और सिक्षन विदी में उससे बार एक शब्द भी नहीं जाएगा तो आपके पढ़ाते समय क्या हुआ टेस्ट बगर एक कम कराए गए उसका कारण यह रहा कि क्लासेज हमको ज्यादा पढ़ानी थी टेस्ट का एक सिस्टम होता है पुरी टीम उसमें क उसने किस लेबल के पूछे जाएंगे यह दिक्कत रहती है तो वह दिक्कत आपकी खतम हो जाएगी भूक्स में प्रस्ण होंगे और उन्हीं प्रस्णों को हम यूटूब पर आकर के और बार बार आपको वीडियो समाधान देते समय हम आपको बता देंगे कि तुलनात्मक समाधान का काम रीट के बाद करेंगे अभी हम किसी को भी यूटूब पर आकर के और हिंदी साहित का इत्यास पढ़ाएं तो वह द्यक्ति पढ़ने में इंट्रस्टेड नहीं है क्योंकि बहुत सरे लोग इससे में रीट दे रहे हैं तो ऐसे सिती में अभी हम जो यूटू लेकिन हम आपको अभी जल्दी ही दो-तीन दिन में ही 20 टेस्ट आपको प्रोवाइड करा देंगे और आप उसको आराम से 20 टेस्ट दे दो मतलब 20 टेस्ट हम आपको निशुलक उबलग्द करा देंगे तो 20 टेस्ट को आप ऑनलाइन चेक करो अपने आपको रोज का एक लेवल ग्रैमर और सुक्ष्ण विधी में किस तरह का है अगली बात यह जैसे बीए लेवल की जो बुक्स हैं इनको पढ़ते समय हमारे पास कुछ समश्या तो यह रही कि बीए लेवल का हमारे पास मैटर ही उपलब्द नहीं था हम लोगों को नई चीज़े जो बदली हु प्रेशर आया और रिट के प्रेशर में विध्यारती यह किताबे बगर है थोड़ा सा कम देख रहा था आपने रीट की चीज़े ज्यादा देखने लगा तो क्लास में क्या नंबर ऑफ स्टुडेंट भी थोड़ा सा कम हुआ जब इनको पढ़ाया तो नंबर इस्टुएं रहेंगे तो आपको मालूम भी रहेगा कि अभी जैसे मानलो कोई आवार्ड मिल गया अभी मानलो इससी एक्जाम में परिंदी में अब मैं अब आधी तो इसको निए ने अब ही लिखने उसकी दैथ हो गही है, ताजा कोई घटना हो थी हिंदी में, तो उसकी बात को बात की जाती है। तो एसे श्टिति में काबिषास के जो दो है या दो छंद आपको मिले कि ये नया है तो उससे डरना मत क्योंकि ऐसे दुनिया में हजारों लाकों छंद है और हर आद्मी हर छंद के बारे में गहराई से जानकरी नहीं रखता तो आपको जितना पढ़ाया वो आवश्यक और काम-काम के थे, वो हमने सारे पढ़ा दिये, तो काबिसास आपको ऐस परियाथ है, प्रैक्टिस हम इसकी करवाएंगे, प्रैक्टिस हम सबकी करवाएंगे, कुछ भी नहीं छोड़ने वाले। किसी भी टॉपिक को, तो मुझे मैसेज छोड़ देना, मैं उसका पीडियेफ उबलग्द करा दूगा, हमारी गुक्स मार्केट में हैं, तो मेरे को कुछ नहीं करना, सारे एक एक टॉपिक की पीडियेफ मेरे पास उबलग्द है, आप जिस टॉपिक को बोलो, मैं उसका पर बस आप बता देना कि यह टॉपिक में हमें दिक्कत आ रही है, और नॉर्मली आपके डिमांड पर मैं ऐसे टॉपिक यूटूब पर लेके आता रहूँगा, क्योंकि मेरे को यूटूब के आवावाना है, यूटूब पर मुझे काम करना है, मैं समय चारा था, मिला नह जो आए, ग्रेट सेकंड आए, ग्रेट फरस्त आए, दोनों के प्रेशर में तूद थी मैं आप चुक्की इस समय पांच जुलाई के बाद ओफ लाइन तूद जो आंगे अ और वो टायम के लिएज है, यूटूब के लिए अब अब है, तो यह सारी चीजे जो आपको पढ़ना था, जिसके बारे मैं आपने बात करी, जो ग्रेड फस्ट के लोग हैं, उनका जनसंचार पत्रकारता वाला टॉपिक मैंने online पढ़ाया था, दुबारा उसको offline में लाएंगे, कल से उसकी class लगेगी, जो पत्र की चीजे हैं, ग्रेड फस्ट में, वो भी क इसम बाद में ग्रेड फस्ट की पहले है, तो ऐसे सिती में ग्रेड फस्ट वालों को जो जनसंचार पत्रकारता की कोई भी चीज के बारे में अगर आवश्यक्ता हो, मुझे बता देना, जो जनसंचार, पत्रकारता, रेडियो, नाटक, रूपक, कहानी, लिखन, उसके अल करके कहीं भी उपलब्द हो जाएंगे पर आपका छोड़ने कुछ नहीं देंगे, ये सब प्लान थे आगे के, कुछ विद्यारती हैं जो ओनलाइन पढ़े थे हमारे हाँ, और उन्होंने कुछ एक मिनट आपका समय ओल लूगा, अजन आपका समय आपका समय दोग्द एक मिन wusagी दमारे हाँ, इन Gwenways में कुछ एक मिन असलेकी अวजाने कुछ विर धसमय जजी हैं, इन दूनी मaching बनकुछ पक्निता हाँ, पुछ प्राश्न, आपका समय ये समय मुणत वांधे, प्र नहेसी मैं हो विद़गे अगे, आ झाल सारे सुनते जाएं आप इनको ये कई पोस्टेड लोग भी हैं कईयों के धीमे आवाज है ये आवाज कैसे बढ़ती है भाई है जी ये आवाज कैसे बढ़ेगी इसके आवाज बढ़ाना थोड़ी प्रड़ी गयं लोग भाज कैसे बढ़ेगी इसके टायएं झाल मानमसर को पड़ागा है परद आथे अभर् साप्षाथ प्रममैं संमेश्री गुरॉमेर मैं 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 मानमसर को पड़ाम करते हुं मैं आधिती शक्म्हाम के बड़ा रज़ता करिदी मैं मैं है की छयते करीजा लिए एखिए अपरफ्रम में समय श्री गुरवेन, मैं में मानुस्तर को थारा कि भलान करती। मैं अधि शर्मार भी बड़ा रजयतान स्दिरा पना थी। मैं रखिए अधिवार्थ को शर्म कुण से भीना करेदा है। मुझे बहुत नहीं से लेह आत्ड़ं के नहीं दान की आत का है的 में वह तड़त में की पीछ.. अगो उसाद साद बुपको ज़ाजाए तुकान आपकर आपका सब्सक्राइब आपकर अज़ाएं गारा है तक अपकर आपकर आपकर नापकर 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 नियुक। जब दो भी आपका कोर्स ले दिया सर आप बहुत ही अच्छा बढ़ाते हों जो अच्छा बढ़ाते हों आपक़ पढ़ाने का ठीका बहुत ही अच्छा लगा सर अनग जोगको पढ़ाते हों जो भी हब बढ़ाने का ही अगही अगलने चाहती हु क्योंकि यार नहीं हमें बहुत अच्छा पड़ाई और हमारा बहुत बहुत अच्छा अच्छा आपको बहुत अच्छा रहा है। मैंने यह पोर्स नॉवम्बर में दे दिया था एक्चुली था यह कहा गया था कि ऑनलाइन वाले विद्यार थी कहीं से परेशान नहीं होने चाहिए और हमारा भी प्रयास्ता कि ऑनलाइन वाले वच्चों से एक बर फीड़्वेक लें कि कोई कमी तो नहीं रही आप लोगों को तो यह सारे जो ऑनलाइन के लोग हैं उनको भी आपकी तरह मैसेज किया गया थ और यह कहा गया कि आपको जो भी कोर्स के बारे में बोलना है आप अपनी तरब से एक मिट का जो भी बोलना चाहें बता सकते हैं तो यह पूरे राजिस्थान के अलगलग जिलों से तमाम जिलों से आपको यह ऐसी ऐसी ग्रहेनिया हैं किसी का पती नहीं है किसी का भाई हो रहा है कोई अपने दो बच्चों को लेकर भी अपनी पढ़ाई को लगातार बनाए हुए हैं बहुत करुण गता हैं इनकी और सबसे बड़ी बात जो पांच जार रुपे की फीस इन लोगों ने दी कई लोगों ने मजदूरी करके भी फीस दी है आपको कई बार कोई चेह चेहरा आपको बहुत चमक दमक में नहीं लगे तो वो ज्यादा गर्वीला चेहरा है क्योंकि वो मजदूरी करके अपने जिंदगी को निकाल रहा है और उसके बाब जूद भी उसके अंदर यह भाव है कि नहीं मुझे पढ़ना है और मुझे 100% सेलेक्ट होना है तो यह व परिवार के लोगों से लड़के चीद करके अभी एक महिला जो बोल रहे थी वो कहरी थी कि मैं एक यूटूब की क्लास देखी थी बस और देखते ही मैंने कॉर्स लिया अब ऐसा नहीं होते कि हासानी से कॉर्स ले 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 प्योंकि इन मेंसे कुछ लोगों ने पहले दूस कराने भिज़ेते हैं तो आप एक वर इन को थोड़ा और से सुनिये यह सब अच्छे लोग है और बहुत करने वाले लोग है इससे लगता है कि हमारा सेलेक्शन ही नहीं हम एक रेंट लेते जाएंगे तो और अच्छी बज़िए इस वारा हम हमारा सेलेक्शन सुनिशी तो इससाथ मानुशार का फुदगों थीने वाद पुदगों आबाद पुदगों कर दो कि फिर भी बुज़े इसम्ग्छ में आए अच्छ से आगार रहा है अच्छ से क्था गार रहा है कि आपको भी एक्जाम भी आपके साथ लेके लिए आपके लिए अजयर को जो आने आने हैं बहुत अच्छी पर बहुत है मैं दुनीु चीदा के माज़ो प्रॉत आपट है कि situations मैं नही। है कि विलिए भेटप को लिए था मात्राम सबस्कोन को को ज़ा को सातल अधित अधिक है अगर भिशन के की बैस्ट के से कुड़ा है अगर प्रोपर ली इसका रिविजन करके हम क्यारी करें, करते हैं तो हमारे लिए बहुत जड़ा खायदेमन सावित होगा और एक बार फिर से मैं मानाव सर्मासर का धन्यवाद कहना चाती हूं कि आपने बहुत अच्छे तरीके से समझाया बहुत इबारीके से आपने समझाया और हिंदी में ग्रामर में तो बिल्कुल भी मेरे कोई जड़ी डाउट अभी नहीं है बहुत अच्छे से मैंने को समझाया धन्यवाद थैंक्यू से नमस्ते मेरा नाम किरन किरोड़ेवाल है और मचूर जिदे की रतन कर तैसिल पढ़ी आरा काम से हूं और मैंने मानावसर के हिंदी का कोर्स लिया था और कोर्स पूरा बहुत अ जड़ी की से हो गए है और हमारा हर कोपिक अभी यह आपको शो कर रहा हूं उसके बाद माई का आप लोगों के आख में दे रहा हूं फिर आप अपने इस तर से इस कारिकर को संचाइजगर में आराम से बैठ के देखो जयतारण पाली पोस्टड है और मानव सर से मैंने ओनलाइन कोर्स पूरा किरवाया तो हमारा सले बस और मेरा जू सब्जेक्ट वो इतने अच्छे से कवर और बहुत दो तरने वाच्छरा है जी जै स्रीक्रिष्णा मैं आपके फर्स्ट ग्रेड ओनलाइन पाउंडर्शन बैच हिंदी का विध्यारती योगस कुमार मेना जो कि वाटिका सिटी जैपुर का रहने वाला हूं मेरे अधुली ने गुरू डॉट्र मानोशर्माजी के मारगदर्सन में मैंने हिंदी साहिपे को परथम द्रश्ट या जाना है यहे गुरुजी आपके मारगदर्सन में हमें स्रहिष्ट हुज्य अवश्य प्राप्त होगी गुरुजी आपका कोटी-कोटी धन्यवाद गुर्मामी सायर आपके हिंदी परके हमें बहुत जादा अच्छा लगाती है क्या है कि राजस्तान के तमाम एक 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 जिल्ली का वीडियो मेंने मंगवाया और सिर्फ इसलिए की पभीष्टी में जब भी कभी कोई सेलेक्ट हो क्या सेलेक्ट होने के वाज बिद्यारती बोलते हैं बहुत है न तो आपके फोटो किस्वार हूँ क्या है लगा रखाया है उनने क्योंकि पिछले वापका टॉपर भूल गया ठीक है तो जैसे आप सेलेक्ट होगी तो दुनिया आएगी न आपके पास तो आएगी कि नहीं आएगी और बोले लो हमारी कोचिंग के एक वार बस नाम बोलते हैं एक वार हलका सा और यह लो जानत है थोड़ी सी उसको भूलना मत और यह मैनत अभी अभी की लिवल थोड़ी के लिए रहे मैनत आगे में चलेगी अभी आपको ऐसा लग रहा है कि हमारी आवश्क्ता और मजबूरी होती है कि इस लिवस ताइम भी बुरा करें अगर इस लिवल होता तो मैं एक्जाम स समय होती है मुस्लिम शात्रा है हिंदी से तैरी कर रहे हैं अच्छा किसी को उर्दु आती हो तो वो पशंद करें या नहीं करें लेकिन हमारा ऐसा रहता है कि दो चार दिन क्लास लिवसक्त पार हिंदी समय महरूर आना लग जाईगी उर्दु भूल जाओ यह जाती है पीच्वें जिसने यहीं का कि सरकार रूड भी हैव रहता है यह आप देखें नौएडा से है नौएडा को यूभी मढ़ता है से आज किसी नहीं पढ़ा है और अगे शायद किसी नहीं पढ़ा है हो तो आज भी कोचिंगी जड़ों आप समीत और नमस्तार में मंतानागर कोठा से मैंने मिसंत सल्सान से मानुस तो आप लोगों की अपने तैयारी होगी मैं तो आज तो बोलने के दिन आपका है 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 इस जड़ा किया करेंगे आपकी जब नौकी लग जाएगी तो डीजी बजाएगी आज वागों आज सब्सक्राइब है अब लोगों के हाथ में माइक लिजेगा आप लोग समय लिए चंपर हम तुम लेलो अब यह लास अपने हाथ में सबसे पेले आप सभी को नमस्कार सबसे पेले आप द्यान पुरूप मेरी बात को सुनेगे मैं विद्या की देवी मासरुसती के स्री चरणों में प्रणाम करते वे बाबा गोविन देवची के इस तपो भूमी को राजस्तान की वीरता, एकता, अखिधता, प्रागरम, त्याग्वे सोरी की सपर्ति पूर्ति, इस राजस्तान के दन्य द्रागों में प्रणाम और करता हूं सबसे पहले में एक मोटिवेशनल कोड के साथ आप मेरे बात को सुरू करना चाहूंगा कि रहे जहां तक जाएगा तुम दर्या से चाप उच रहे हो नीर कहां तक जाएगा रहे खेच तनू की डौर सादो निशाना अपनी मंजिन का बाकी बात में देखेंगे कि प साथ तक जाएगा दोस्तों जीवन में कभी भी हतास और निरास नहीं होना चाहिए अपने जीवन में हमेशा आगे पढ़ना रहना चाहिए जबसे आपने रीट की जो प्रिक्सा 2021 में दी उसके बाद में कहीं न कहीं आपको लगा कि दित्यसरणी सिट्सक की तैयारी करनी च सिट्सक आपको बनना है वो सपना लेकर जैसे ही आप राजस्तान की राजदानी में आए शब्चे पहले आपने मिशन इंस्ट्यूट को चुना और मिशन के बाद में आपने मानो सर्मा सर को चुना मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूं कि राजस्तान में नी संदे बजा कर किसर का अभिवादन करें दोस्तों राजस्तान में आप सभी अभी वरत्मान समय में इंदी दिट्य स्रेणी सिख्षक बरती की तयारी कर रहे है और इंदी दिट्य स्रेणी सिख्षक बरती में जो सलेक्शन का आदार है वो इंदी साहित्य का इतियास है और इंदी साहेते इत्यास में आपके सेलेक्सिन के साथ जो सेलेक्शन में आग में घी ड़ने का काम करेगी वो व्यक्रेन वयसिक्षन विद्या करेगी और उसके साथ में आप आगे बढ़ करकर जाएंगे तो आप mishande AirPods upon होगे अपने ऑप छोटी सी रचना है कभीवर राम धारी कि रस्मी रती उस रचना का नाम है, मैं आपके समक्स परस्तुत करूँगा, आप सबसे मेरा आगरे रहेगा, कि एक बार ध्यान से उच्छ रचना को आप सुनेगे, रचना का नाम है रस्मी रती आपने सुने होगी, और ये रचना लिखी है कवीवर रामदारी सिंग दिनकर और इस कवीता की जो अंतिम पंक्तिया में सर के आदरिये सर मानुस सर्मा के आजिवा से आपके समक्स परस्तुत कर रहा हूँ, तो दोस्तों ध्यान से सुनेगा, पुरा ध्यान मंच की और होना चीए, मेरा विश्वास है, जब तक आप अंतिम पंक्तियों को सुनेगे, में किया, जब महापारत का युद्ध होने वाला होता है, उस युद्ध से थोड़ा सा पहले, भगवान शिरिक्रिष्ण पांडों की तरफ से दुरियोधन को समझाने के लिए जाते है, और दुरियोधन को कहते कि दुरियोधन महापारत का जो युद्ध हो बड़ा विद् करना करम को वहां पर भगवान स्री कृष्ण अपना वयावे रूप दिखाते हैं इस पूरे गट्ना करम को कवीवर रामदारी शिंदिनकर ने लिखा है तो दोस्तों सुनेगा ध्यान पुरक सुनेगा मेरा विश्वा से जब तक आप अंतिम पंक्तियों को सुनेगा आप उस कुछ और निखर शोपा की सब दिना सोता है, देखें आगे क्या होता है भगवान स्री कृष्ण दुरियोधन की सबा में जा जाते हैं, जाकर के क्या कहते हैं सुनRIड़ा की मेत्री की रहा बताने को सब को शुमारिक पर लाने को दुरियोधन को समझाने को वीश्ण बगवान हस्तिना पुराए पांडव का संदेशा लाए क्या संदेशा लाए सुनेगा कि तो न्याए अगर तो आदा दो पर इसमें भी आदा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम रखो अपनी धरती तमाम हम वही कुशी से खाएंगे परीजन पर असी न उठाएंगे दुरियोदन वैपी दे न सका आसी समाज की ले न सका उल्टे हरी को बांधने चला जो था असाती शादने चला जब नास मनुच पर छाता है पेले विवेक मर जाता है दोस्तों उस सबा में भगवान सिरी कृष्ण को दुरियोदन बांधने के लिए चलता है जब भगवान सिरी कृष्ण क्या करते हैं देखना कि अरे ने भीषण हूं कार किता अपना सवरुप विष्णार किया डगमक डगमक दिगज डोले भगवान कुंपित होकर बोले जंजीर बड़ा कर शाद मुझे हाँ हाँ दुरियोदन बात मुझे दिपते जो ग्रह नक्सतर निकर सब है मेरे मुक के अंदर द्रग हो तो द्रिश अकांड देख मुझमें सारा प्रमांड देख चर अचर जीव जग चर अचर नस्वर मनुषी सुर्जाती अम्मर शत कोटी सूर्य शत कोटी चंद्र सत कोटी सरित्र सद्शिंदू मंद्र सत कोटी प्रमा विष्णू महेस सत कोटी चिश्णू जलपती दनेस सत कोटी रुद्र सत कोटी काल सत कोटी दंड़ दरलोक पाल जंजीर बढ़ा कर शादिने हाँ हाँ दुर्योदन बात दिने भूलोक अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख, यदेख जगत का आदी सरजन, यदेख माँ भारत का रण, मरतकोशे पटीवी भू है, पैचान इसमें कातू है अंबर में कुंतल जाग देख, पद के नीचे पाताल देख, मुठी में तीनो काल देख, मेरा सवरूप विक्राल देख, सब जनम मुझी से पाते हैं, फिर लोट मुझी में आते हैं, जिवा से करती जुवाल सकन, शांसों से पाता जनम पवन, पर जाती मेरी द्रश्टी तो पेले बांध अनत गगन, सुने को जो साधना सकता है, मुझे कब बांध सकता है, दोस्तों अनत में भगवान सीरी कृष्ण दुर्योधन की उस सबा को जोड़ करके जाने लगते हैं, और दुर्योधन को उस युद्ध की पीशन, चेतावनी देखर के जाते हैं, क्या कह पीशना नहीं अबरण होगा, जीवन जया की मरण होगा, तकराएंगे नकस्तर निकर बरसेगी बूपर वेहनी परकर, पनशेश नाग का डोलेगा, विक्राल काल मुझ खोलेगा, दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा, अन्तिम पंक्तियां दोस्तों लोग डरे, चुप थे या थे की बेहुस पड़े, केवल दो नरना आगाते थे, दरतराष्ट विदुर शुप आते थे, कर जोड़ खड़े, परमोधित निर्भे, दोनों पुकारते थे, जैजै, बगवान सबा को छोड़ चले, करके रण गरजन जो, जोड़ चले, धन्य को अकिकत में बदलना है, तो दिस्तों हार कभी भी मत मानना, जीवन में हमेशा आगे बढ़ने रखना, एक चोटी सी कहानी आपको सुना करके मैं मेरी वानी को विराम की और ले जाओंगा, कहानी है राजस्तान के, एक मिन्ट सुनेगा सब, एक मिन्ट की बाद, एक मिन्ट सुनना ज्यान से, सुनाओ, तो दोस्तों जीवन में आगे कैसे बढ़ना, एक चोटी सी प्रेरकानी आप सुनना ज्यान से, कि आप जीवन में कभी भी निरास और हतास नहीं होना चाहिए, तुशिंत कुमार की एक पंक्ती है, कि इस नदी की तार है ठंडी हवां आती है, नाओ जर्जर ही साही लेहरों से तकराती है, एक जिंगार ही तुम कहीं से डूंड लाओ दोस्तों, इस दिये में तेल से फीगी विपाती तो है, दोस्तों, बाद मेर के एक सुदूर रेगिस्तानी तरों के बीच में रहने वाली रूमा देव आपने द्यान परुक सुना इसके लिए बहुत बहुत धन्यावाद, अब मैं चाहूंगा एक बार मानो सर्मासर के लिए एक बार जोरदार पुने तालिया हो जाए, क्योंकि दोस्तों, राजस्तान में इंदी साहिती इतियास के शिक्षण में मानो सर्मासर का कोई दूसरा व झाल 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 आदाने मेरे गुरुजी, मानव सर, और मेरे सबी प्यारे साथी, ओफलाइन और ओनलाइन वाले, सबी को मैं प्रणाम करती हूँ, सर को प्रणाम करती हूँ. जैसा कि आप सभी को विजित है, बस, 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 आप सभी को जैसा कि विजित है, अपिन यारी, अटोब कर रहता हूँ, जैसा कि आप सब, जैसा कि आप सभी को विदित है, जो हमारा ये विदाई के जो कारिक था, ये 22 को होने वाला था, और हमारे विजेश आग्रह पर सर ने इसको 24 के लिए रखा, इसके लिए हम तहे दिल से सर को धन्यवाद देना चाहते हैं, कि हमें सर ने बॉलने का मोखा दिया, हम सर के अब हम सर को स्टेज पर बुलाना चाहते हैं, अब हम सर को स्टेज पर बुलाना चाहते हैं, कर दो दो करे हैं, अब हम सना है। सबसे पहले तो मैं सर दो एक गाना डेडिकेट करना चाहती हूँ सर के लिए हेलो हेलो आरी आवाज मैं सर को मेरी तरफ से गाना डेडिकेट करना चाहती हूँ गुरुदेव तिर चर्नों की गुरुदेव तिर चर्नों की अगर धूल जो मिल जाए सच कहती हूँ मेरी सच कहती हूँ मेरी गुरुदेव तिर तिर चर्नों की गुरुदेव तिर चर्नों की एक बुरुदेव तिर चर्नों की गुरुदेव तिर चर्नों की अर धूल जो मिल जाए सच कहती हूँ मेरी सच कहती हूँ मेरी तकदीर बदल जाए गुरुदेव तिर चर्नों की अरे वह क्लाइब तो करो और और मैं आपके सभी से सामने एक भजन भी कहना चाहती हूँ क्रिशन भगवान का गौँ क्या अरे यह रुपी में गाए आगे क्रिश्चन, Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama रमा रामा हरे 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 क्रिष्णा हरे क्रिष्णा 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 हरे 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 रामा हरे रामा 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 हरे हरे अचुतम केशिवं कृष्ण दामोदरं अचुनाना येडं जान की वल्लवं कौन कहता है भगवान आते नहीं कौन कहता है भगवान आते नहीं तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं अचुतम केशिवं कृष्ण दामोदरं रामना रायनं जान की वल्लवं कौन कहते है भगवान सोते नहीं तुम यशोदा के जैसे सुलाते नहीं अचुतम केशिवं कृष्ण दामोदरं रामना रायनं जान की वल्लवं देहीं कि अचीत रामना राद मैं डिशान रामना रहीं सबसे पहले मास सरस्वधी को प्रणाम करता हूँ इसके बाद मैं गुरुबर हमारे मानव सर्मा जी को प्रणाम करता हूँ कहते हैं दोस्तों सभी अवाज नहीं आ रहे हैं सहीं हलो समय कम है वो कहते हैं कि वक्त आता है वक्त जाता है वक्त आता है वक्त जाता है वक्त को समाल के रखिये क्योंकि वक्त बेवक्त काम आता है दोस्तो जब मैं बोलता हू भूलता हूँ बोलता लाड़िस्वीछ को लोहे का बना हूता है लोह पर उस्तो सरदार वलला बाई पटैल को का गया है जिसके सब पर फूल चड़े फूल संसार में दो हुए एक नहिरू जी की सेरवानी पर चड़ा है एक फूल जिसका गुलकंद बना, गुलकंद रुख की जड़ा है और जड़ों में जर तरबूज है तरबूज को देखकर रंग बदलता है, रंग किस वदला रंग तो बदला है, तिलर का जिसने लड़ाई लड़ी और लड़ाई लेने के चाहिए हिम्मत और हिम्मत जो कि एक सेर के अंदर होती है और चालिस सेर का एक मन होता है, मन बड़ा चंचल होता है और चंचल मदवाला की बेहन थी जो कि एक दिल की बीमारी से मरी थी दिली एक मंदर है मंदर जिसमे राजंदर कुमार और मीना कुमारी ने काम किया था मीना कुमारी के पैर बड़े खुफसूरत थे लेकिन उससे भी खुफसूरत उसकी कानों की बालिया थी बालिया संसार में दो हुई एक गहों की बाली एक योगता बाली योगतावाली एक हिरोईन का नाम है और हिरोईन एक नसा है और नसे की लट छोड़ाना बहुत बड़ा मुश्किल काम है अंत में यही काउन का गाओ गुलसन कुमार की तरह प्रेम करो लक्षमी कांथ प्यारे लाल की तरह हसो मादरी दिच्छत की तरह और लगे रहो मना भाई की तरह तेरे चीने में मरने में ही मेरा नाम आएगा मैं सांसें रोक लूँ फिर भी यही लिजाम आएगा हर एक धड़कन में जब तुम हो तो फिर अपराध क्या मेरा अगर राधा अपकारेगी तो फिर घनस्याम आएगा कोई पत्थर की मूरत है किसी पत्थर में मूरत है लो हमने दे खिली दुनिया जो इतनी खूब सूरत है जमाना अपनी समझे पर मुझे अपनी खबर ये है मुझे तेरी जरूरत है तुझे मेरी जरूरत है किसी के दिल की मायूसी जहां से होके गुझरी है हमारी सारी चाला की वहीं पैखो के गुझरी है तुम्हारी और मेरी रात में बस फरक इतना है तुम्हारी सो के गुझरी है हमारी रो के गुझरी है हिंदी की हिंदी सायत की कप्ता सना देता हूँ हे इस्वर माल के हे दाता हे इस्वर माद के हे दाता हे जगत नियंता दीन वंध हे परमेश्वर प्रभु हे भगवन हे प्रतिपालक हे दया सिंधु सच्चदानन्द घट घट वासी हे सुख रासी करुणा वतार ए बिग्न हरन मंगल मूरत ए सक्ति रूप हे गुणाधार सभ्वेताय सस्वी हो जाए मानवता का फैले प्रकास सब दिब द्रिष्ठी के पोसक हो कर दो कुद्रिष्ठी का सर्वनास इतिहास गढ़े जाये प्रतिबल प्रिष्ठों में अकलन कता रहे सज्जनता का नुसीलन हो मानव को पथ का पता रहे हर एक माल का विदुसी हो हर वालक नीती निधान रहे जब तक सूरज चंदा चमके तब तक ये हिंदुस्तान रहे सोपनीता हो कर मनो वृत्तियों तूंग से खरेस पर्स करो गुण स्रेष्ठ प्रस्पटत हो इतने सम्यक हो कांती विमर्च करो उत्फुल रहे हर एक व्यक्ति पर परमसरलता बनी रहे सब्दों की अपिनी गर्मा हो अभिरामतरलता बनी रहे एत्रभुवन के पथुन नायक सरकार से गौहार मत लगाईए एत्रभुवन के पथुन नायक आपदा प्रवंधन के स्वामी हम बिनत भाब करवध खड़े ए सरबेश्वर अंतरयामी ए नाथ सनाथ करो सबको जन जन हो जाए निर्विकार विपलवी गोस विध्वन समिटे खोलो सब के हित मोच्छ द्वार नितनव किस रैव किसत प्रसून अति सुन में सख़द विहान रहे ब्रह्मरों का जिस पर जूम जूम अन गुंजत मधुरों में गान रहे आरती भारती की उतरे और पूजत तनमन धन प्रान रहे जब तक सूरज चंदा चमके तब तक ये हिंदोस्तान रहे तब तक ये हिंदोस्तान रहे मानफ सर की तो क्या बात का है मानफ सर के तो मैं क्या है कि 2013 से मानफ सर का फैन हूँ हैं है कि मैरे भईसाद थे जो भारत्पुर में हिंधी पढ़ाते हैं रियास कोचिंग में हो बीके जाने माने टीचरें बरातपुर के अंदरnapी पुलिस में और वो मानफ से पड़े हुए गंगापुर में तब से मानफ सर के नोट्स देखें इनकी तारीफ सुनी तब से मानफ सर पढ़ने के लिए लालायत था इसके बाद में जैपुर आया जैपुर सबसे पहले गीता अंजली में सुना का मानफ सर गीता अंजली में पढ़ाते थे तो उसके बाद में गीता अंज साथ है। कोई दिक्कित नहीं है भाड में जाए इसको राग लगे मिठास में जिंदी कट रही है संदी और समास में गुरू जीन के वह कुछ लोग चल जूटी को अवकात दिखाते हैं इसी लाइन हमारे मानफ सर चलते चलते गाते हैं मानफ सर की बाती निराली है इस हमारी मिठान के ठाटी निराले हैं इसमें कुछ मानफ से मत वाले हैं कुछ जाखड से दिल वाले हैं क्या क्या पता है वो अगर वो पूछ ले हम से तुम्हें किस बात का गम है तो फिर किस बात का गम है अगर वो पूछ ले हम से तो ये, कुछ लोग के आम कुछ पढ़ाई के उद्धेश से बैचें कुछ का कोई और ही उद्धेश से आर के साथ कभी जीत भी मिल सकती है लगे रहो तो फिर वो की प्रीध भी मिल सकती है और कुछ बावातेया इसलिए दोना रमाय बैठें कि नी वक्तमानी प्रीद भी मिल सकती है तो यह सेट विकारी दास का लड़का लखमी चंद साधी को बेचेंथा मगर एक आख दी बंद नित आहें भरता साधी के चक्कर में सिफसंकर की पूजा नित नेम से करता सिफसंकर की पूजा कैसे करता कि नाम आकास गोर जारा है पंडित मा समझे ना मेरे को बस्ती बस्ती घोर उदासी परवत परवत खाली पन मन हीरा बे मोल लुट गया गिस गिसरी तातन चंदन इस धरती से उस अंबर तक दो ही चीज गजब की हैं एक तो तेरा भोला पन है एक मेरा दिवाना पन दिन सवर जाएंगे तुम मिलो तो सही रास्ते में खड़े दो अधूरे स्वपन एक घर जाएंगे तुम मिलो तो सही वक्त की कुरूर छल का भरोसा नहीं आज जीलो के कल का भरोसा नहीं दे रहे हैं वो अगले जनम की खबर जिनको अगले ही पल का भरोसा नहीं अधुवसे नगर में अपने फाव लेके आये थे हर सवाल का गलत जवाव लेके आये थे प्रेम की गली में सब सराव लेके आये थे हम बहुत खराब थे किताब लेके आये थे गाना सुनाओं के कोई मुझे तेरी महुपत का सहारा मिल गया होता या वो ये प्यार हमारा मर रहेगा या चाहे तुझको चाहूं गार्दम पताओ कौन से ये एक बोल दूसर गाना मुझे तेरी महुपत का सहारा मिल गया होता अगर तूफा नहीं आता किनारा मिल गया होता मुझे तेरी महुपत का सहारा मिल गया होता न था मनजूर किस्मत को न थी मर जी बहारों की नहीं तो इस गुलेस्ता में कमी थी क्या नजारों की मेरी नजरों को भी कोई नजारा मिल गया होता अगर तूफा नहीं आता किनारा मिल गया होता हसा करो कुछ तो ऐसे उदास बैठे हैं जैसे बीबी के पास बैठे हैं मैं चाहूं तो वीराने को भी गुलसन बना दूँ और मुर्जाय हुए आलम को सावन बना दूँ और मैं उस खोदा का वो नेक बन्दा हूँ जो किसी आभागन को छूलू तो स्वागन बना दूँ तो ये हैं आपके लिए दो मंत्र लेके जा रहा हूँ दो मंत्रों को याद करो हिंदी सेकंड ग्रेड सलेक्ट हैं तो ये नहीं हैं तो नअपनी बना दूँ ये ग्लाट चाथी खुट रहूँ थे? और अब सारीता कुछ बोलना चाहती है चेलो आप एके केरके अपनी प्रतिवा को दिखाते जाओ आपके लिए नास्तवास्तवायर होई चुका है और अभी क्या है थोड़ा सा समय अवाल लग रहा है बस और डांस का प्रोग्राम हम लेप्टॉप से घीच चला देंगे मौनिका का तो नाच लेगी आराम से क्या है कि सब लोगों की इच्छा है कि मौनिका का जो डांस प्रतिवाए वो भी सब को दिखाई जाए तो इसलिए सरस्वती माता को नमन करते हुए मैं आपके सामने दो सब्सकोलना चाहती हूँ खुरु गोविंद दो खड़े कांकी लागूपाँ पलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बता इक भीरा जैसे कि आप सब को पता है गुरु की महिमा बगवान से भी बड़ी है और मुझे हिंदी सब्जेक्ट में इतना नहीं पता था कि मैं आगे मेरा फिचर क्या होगा मुझे यह आपके पता च जला मानोसर से पढ़के कि हंदी में में बहुत कुछ कर सकती हूं आप कि इसे के साथ में अबना कैसे सो सकती है वो आखे जिन में एक बाफ होते हैं और मनजिल उने ही मिलती है जो सोथ के आँखों में भी ताथते रहते हैं ठेंक यू बोलना चाहती हूँ क्यों वो मेरे साथ हमेशा रहते थी तो मैंको ऐसे लगता था कि मैं कुछ करनी पाऊंगी पर मेंने उनसे भी बहुत मोटिवेशन लिए है कि उनके दस साल का बेटा है फिर भी वो एक अपने एक स्टुडेंट के रूप में भी बहुत अच्छा कर रही है और आज उन्होंने सर के लिए बहुत अच्छा सॉंग इडिकेट किया वो हमारे लिए बहुत मोटिवेशन का है थेंक अब एक बार आप सब की तरफ से सर का स्वागत होगा तो आप अब एक बार आप सभी जोड़़्धत के साथ आधर निये इंदी साहति की पर्थम रास्दाने की आभाज आधर ं 있는 सर्मा ऩर को मंचपर आमंत्रीत करना चाहूंगा कि मानो सर्मा सर्मा सर मंच पर आएं और समझ समस्त विद्यार्तियों की तरब से सर का सापा पहना करके स्वागत और अभिवादन होगा। तो एक बार पुने जोरदार तालियों के साथ मंच पर अभिवादन हैं। इंदी साहिती के शेतर में राजस्थान की पर्थम हुए बेरोजगारों की बुलंद आवाज आधेनी मानुसर मसर। अब चाहूंगा मैं हमारे साती साती लोगों से की मंच पर आएं और सर का सापा पहना करके स्वागत तिलग लगा करके स्वागत करेंगे पहले। बभल में इंदी साती स्वाऑत मानुसर मंच पतनर मorar कम पन tęए बंदी साती सी दवाने के ले डिए निए झाह लिए खा genetic अजलना 9 कि कि अचे खीन है सापा Angebल दो मिलाखन मॉण योदिए लगाज आखीज formally लगी कि हूंगा मिला उरी स्वागत कराश पस्वा स्वाँ रिया आलो, भी, एक बार आप सबी लोग आजाएं सबसे पहले सर्का साप पेना करके स्वागत करेंगे एक बार एक बार पुने आप सब जोड़ा तालिया बजा करके मानो सर्मा सर्का बिवादन करेंगे दोस्तों हमने पिछले जो 6 या 7 महिने में मानो सर्मा सर्चे अध्यन किया है ने संदे आने वाली परतियों की ता प्रिक्षा में हम सपलता के आया हम को छुएंगे मानो सर्मा सर का एक बार पुने बहुत बहुत अभिवादन और धन्यवाद अब आप मैंसे सब एक करके आएंगे और सर का अभिवादन करते जाएंगे आप मैंसे सब करम से आएंगे सर का अभिवादन करेंगे आप मैंसे सब करेंगे अब आप से कुछ कहेंगे उसके बाद आप सब करम से एक एक आएंगे सर का अभिवादन करते जाएंगे एक तुक्या ये बड़े उसकी बात है ऐसे विद्यारती कम मिलते हैं हमारे देवेंद्र जो है अभी देहरादून था और ये नेशनल फूटवल प्लेयर है तो देहरादून में नेशनल फूटवल का प्रसिक्शन चल रहा था क्लासे बीच में छोड़ दी थी लेकिन विदाही का विशेस होता तो मेरे को कहां था है बैंगलोर थे बैंगलोर थे बैंगलोर से जो है यहां आए हैं केबल इस प्रोग्राम की वज़े से तो ऐसे विद्यारती हों तो उस तीचर के लिए और भी खुशी का विशे होता है कि अपनी नेशनल ट्रेनिंग फूटवल की जो है उसके बीच में से समय निकालके एक दिन के लिए आना बहुत मुश्किल काम होता है सच में अजभूत है कि अपना बहुत है एक बार आज सबी कलेपिंग करके सरका सम्मान बढ़ाएंगे कर बार दो घक muें दयार हाना खुआ है क difरका अुमान बढ़ाई प्सक्टाद मेंप्रा प्सक्टार दोण तो सम्मान करे सरका स मानी लार खाहम करे छाओ प्सक्टार ओया है अग कर तेम्स करते हैं आटे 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 से ड़कान आटे रखेकान तूमने समय कि आढ़ दो कि आपकी आपकी अज़ हैं प्यार दोड़ दोड़ा आप प्यार है अब जो इसके हमाद गो ठेगल है? आप एů ऐसे तयाये थनांट Anda आ़ baik यूद यूर कन तया झे हम उनाट यूद्ध़ आप कर दो कर दो कर दो एक कर दो. ठेसान एक जो प्राइब कि बने कर दो बंदे आ जो दो दो प्राइब कर दो, हम आगा हो जा है मैं इस बाइब को झाल मानओडा प्राइब क्रिक प्राइब कर दो दो है कि चलिए निगा है एलो और सुन है आदयो आत्म में ले दिल के ले और जीने को क्या चाहिए आत्म में ले दिल के ले और जीने को क्या चाहिए आहो तु दास तरे पास पास में रहूंगा जिन्द जीवर आहो तु दास तरे पास पास में रहूंगा जिन्द जीवर आत्म में ले दिल के ले और जीने को क्या चाहिए आत्म में ले दिल के ले और जीने को क्या चाहिए आत्म में ले धिल को क्या चाहिए कर दो कर दो हाई ना भी इतने हसी नहीं कोई नहीं उसने दो लागा आपके तुझे मैं से लख कर आपने नहीं इतने हैं कोई जी ने को कहा चाहिए आपके क्यार कर दियो मरता नहीं हम तुम मरते हैं होते हैं वो लोग अमार प्यार जो करते हैं चितनी बुक्ता जिसमें बहसर भूँ क्यार जिसमें वर जीमें तो क्या दाय ap ừ ừ ừ यदोट्य रियो में यह झाद यह जादे प्रचु प्रचु जादे टी झादे प्रचु जोब प्रचु चाई दो लौब तो अप्राइब आप है हलो मैं तो तेरे आली ही है आजी जिसको भी पोटो के लिए करवानी है एक बार में करवालू आगे डांच प्रोग्राम चलने तो इसा दून अटेसे आले ही यही Camp को आजा में एक भालोक्रीा को अच्डास करहा है करांच आजाधेने खेशने को आजाधे आगे खे और में को यहीं कि आज़शनना नेहीं कर देसके ल माते संपादना कुछा जो यहीं, क्याँ, कर देदा दुने, कुछ deposit कुछ विद्धियार के विशेस्टेंज केना चाहता हूं जो गाउं में थे वहां से आएं अभी हमारे कमले से वो दिल्ली से आई है के बल इसके लिए कि आपके प्रोग्राम में समिट हो सके अधरवाइच पहले से लोग उनलाइन पढ़ रहे थे तो यह सारे लोग बहुत द कि आप होसा अधर आप हुआ है झाल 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 कि घजंसे ही प्गपरों कि अुपरों कि अगो कि अग़। कि अ कि अगरों कि अ कि अगरों कि अग़। लुट जगने पाइब मुटना करे दो जगने जगना करें लुट किया लगने मुटना करें लुट अज़ से अज़ लुट वह रादी से लुट कर दो पाय। हनलो हनलो है हरू खुद्ध मावां दूद्ध मावां। ले जाकू संदे साम मेरा मैं सभ दे जावां। वादों में फिर फुले बढ़े गए बक्त अम्यां में। ये जोटी सी दिन दिसी से राता मपियां दोगियां। वो गड़े राच्छा पर देशी, कि तरी मेरे कि दूरे, वो गड़े कि लिवार चार नहाभ बड़े हेए्धिन, कि वो खर दो स्टीर, वो गड़े राच्छा फिऴे राच्हां । वो गड़े राच्हां, कि तरी मेरे मारे लाच्का पर दाच्ट पार देशे, तरी मोड़े राच्छा dessert चम्-चम करता या मोसं प्यार और्गी के दो का ग्रसते प्रतिया ड़स्ता देख्थेंद शिनकी कोदा आज में लन्म की आठना छेलो बात में दाई आ दी मैं तुपम प्यार सुने बस प्यार हिं रोडे खादी खाण आजा मझेशनी हैं हालो कि भिलागे थाउन कि अघा भाउ लिए अक्स भी अनले, अखलाइ ने ने जात्य हमेल Gleich मैंने चिला तो बेड़ी लेके और तुते दे और न मोड़ आया मैं ओते दिने चोड़ आया रब जाने कब भुजिरा अमरत सर कब जाने लाब ओर आया मैं ओते दिने चोड़ आया कमोड़ आया मैं ओते दिने चोड़ आया मोड़ पे वो मुठियार मिली मोड़ पे वो मुठियार मिली हो जट रहना पातन हो गया इसकी जुल्भों की साओं मैं मैं दिसकर राद में सोके आओ जब जागा सब सिद्धियार मैं तोड़ आ रहा मैं ओते दिल चोड़ आ रहा में आसे दिल चोड़ आ रहा बस एकन नजरे मुस्ता एकार बस एकन नजर उसको देखा तिम मैं उसकी तस्मीर लगी क्या नाम था उसका अपजाने मुझे को रादे की ही लिल लियो मैंने देखा कोई के सपना संग उसके नाम पना मैं तोड़ा रहां मैं उते दिले चोड़ा रहा क्यों बोल आरा मैं उसके दिले चोड़ा रहा क्यों बोल आते डाम पना पना मैं उसके भंड्स क्थ़स्क्राइब lifestyle क्थ़स्क्राइब लेड़ा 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 लेड़ व्रीप निय करेखा है एक खास मेमा में हमारे उनसे आपका पर्चे करवाता हूँ आदेनियर सेटर शर्मा जी है परवीच आप जो है नेशनल लेबल पर रंगमंच को सवालती हैं कई संस्ताओं की अध्यक्षा है और अंतरास्ते और रास्ते इस तर पर आपने और आपके पतिदेव जो है आदेनि सुबा को कई जगे लोग कलाकार की रूप में लोग संस्किटिक रूप में जगे जगे बिखे रहा है आपको दुनिया वर की संस्ताओं से बड़े आवार्ड मिले हैं रास्ते इस तर पर कई पद आपके पास रंगमंच के और नाटिसास से समन्दित पदों पर आप आशी बारी हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि इन्होंने हिंदी साहित्य को एक्जाम के दृष्टी से कभी नहीं देखा है एक्जाम के लाइक कभी नहीं पढ़ती है पस हिंदी क्या है इनको जैसे अभी जैसे हम लोग है ना हम लोग जैसे मीरा भाई पढ़े तो हम मीरा में हम लोग पढ़ते हैं कि साथ प्रभू के दर्शन के लिए मेरा नाची तो वो जो भजन पद है उनको हम लोग तो नौर्मली सुनते हैं ये लोग उस पर लाइव जो है कारिकम पेश करते हैं और रास्ति और अंतरास्ति इस तरपर ऐसे प्रोग्राम करते हैं तो ये सच में साहि सब्सक्राइब को जीने वाले लोग हैं और आज इन्होंने आकर के तो इस कारिकम की सुभा बढ़ा दी है वो धन्यवाद मेरा हिर्देश से आवारी सर्पधम मैं सम्मानिय वानवत्र का यहां इस मज़ पर हार्दिक अभिननन करती हूं मैं भी आज एक अफसर मिला है पहरी बार इनसे मिलने का फोन के माधियम से वाट्सप के माधियम से फेस्बुक के माधियम से मैं इनसे रूपर होती रहती थी और मेरा मकसद केवल क्लास में एक्जाम फाइट करना नहीं था जब मैंने इनकी यूटूब में क्लास देखी बस इसी वज़े से मैंने एडमिशन ले लिया और मैंने कोई फॉर्म फिल नहीं किया है ना मैं करने वाली हूँ क्योंकि मैं एक सोशल एक्टिविस हूँ अंतराष्टी ब्राह्मन माहसंग राष्टी अध्यक्ष ओल इंडिया राष्ट्य हिंदू एक्ताव मंच प्रदेश अध्यक्ष और जैबजंग सेनर राष्टी अध्यक्ष और मैं एक आर्टिस वील से हूँ क्लासिकल डांसर और फोक डांसर अभी तक हम अपनी आर्ट एंग कल्चर को 19 देशों में प्रजेंट कर चुके हैं और क्या थाने से भी मैं CLG मेंबर हूँ तो काफी सामाजिक संगठनों से मेरा सरुकार रहता है लेकिन सर की विद्या और यान देखकर मैं इतनी प्रभावित होगी थी कि मैंने इस मिशन में एड्मिशन माना सर की वज़े से ही लिया था और आज आज आप लोगों से मिलने का भी मौका मिल गया है और आप सबको मै लेकिन बढ़ाई भी देती हूं कि आपका कोर्स हिंदी का पूरा हो गया है और आगे आप जहां पर भी फर्स ग्रेड, सेकिंड ग्रेड या और भी जो तैयारिया करें आप उसमें सब्ल हो ऐसी मेरी काम ना है जैन्यवाद अच्छा ये प्रियंकाजी है अच्छा इनका पर्चे यह है कि इंदी की विद्यारती नहीं है लेगिन फिर भी इनका पर्चे यह है कि हमारे विद्यारती ओनलाइन दर्सन सास्त्र इनों ने हमसे पढ़ा है फिलोस्पी जो चलता है ने असस्टी में उसमें ओनलाइन मिशेन के माध्यम से पढ़ा है सबसे बड़ी बात ही होती है कि कोई भी व्यक्ति हो वो आज के युग में इस कल्यूग में गुरू सिश्ची परंपरा और अपने स्टीचर्स की पती मान सम्मान दिखाए इसके लिए तपती दोपेरी में जबकि लोगों के पास आसपास जाने के लिए समय नहीं होता ये इतने दूर से चलकर यहां तक आये हैं तो हम सब लोगों का ये स्वबाग है और मैं आप सभी को ये कह सकता हूँ अभी स्वेता जीन आपको बताया कई अंतरास्ती संस्थाओं के लिए काम करती है और सबसे बड़ी बात कि इन्होंने आपकी तरह आपने तो इस नोट्स के द्वारा एक्जाम दोगे इन्होंने कोई फॉर्म फिल नहीं किया है उसके बाब जूद भी नोट्स बनाती है ऑनलाइन पढ़ती है सबकुछ मेनेज है चिंता सबकुछ रहती है जबकि एक्जाम कुछ नहीं देनी है लेकिन सिस इसलिए कि लोग कला में पारंगत्ता और हिंदी साहिती जोको अगर हिर्दे से कोई जक्ती जीता है तो मुझे लगता है कि पूरा जीवन जीवन तो यह हम सब के लिए बहुत खुशी का पल है और मेरे द्वारा आप दोनों के लिए बहुत हिर्दे से धन्यवाद है जी प्रेंका जी हलो हलो आपकी तरह एक विध्यारती रह चकी हूँ मैंने पीएड किया है पीएड कॉलेज से एमेड किया है नैच्रोपाथी की है डबल एमे किया है लेकिन मैं सरसे प्रभावित होकर इस कोचिंग इंस्टिट से जूड़ी और मैं सरसे प्रभावित होकर मैंने दर्शन शास पढ़ा जो कि मुझे बहुत बहुत लगता था पर सर ने मुझे इतना प्रभावित किया इतने अच्छे टिक से पढ़ाया कि मुझे लगता है कि सब को दर्शन शास पढ़ना चाहिए और आप लोग जो भी एक्जाम दे रहे हैं फर्स गेड, सैकिंड गेड, धर्ड गेड तो आप उसे अच्छा मल लगा करके पढ़े और अपने मकसद में काम्याब हो और अच्छे भावी अध्यापक बने और सर जैसे अच्छे अध्यापक आपको मिले तो आप इस मौकी को ना खोईए मैं भी इस अफसर को नहीं खोना चाहती थी इसलिए मैं मन लगा कर अपने नोर्स बनाते हो और पढ़ते हो और ऐसे विशेश अच्छे अध्यापक अगर किसी को मिलते हैं तो बरपूल आप आपको लेना चाहिए और सर हमेशा हमारे जीवन में ऐसी अमिट चाप छोड़ते रहेंगे मैं ऐसा मानती हो तो मैं सर की बहुत-बहुत अभारी हो और आप लोगों की भी की दो मिनट के लिए आप लोगों ने मुझे भी सुना है So thank you और best of luck आप सभी को Thank you And we are your sisters also My elder sister So thank you So thank you So thank you Sir की कविता तो होनी ही चाहिए न Sir एक कविता प्लीज और नहीं नहीं हो क्या सुनना चाह रहे थे आप लोग मदूशाला मदूशाला सुन लेजिए आप तो मदूशाला के लगत तो रहे होई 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 है आप समना सुन सुन एक मेंट एक मेंट एक मेंट जाए नहीं है झाल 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 किनारे मिले आपको पाकर किनारा मिले किन लवजों में ब्या करें आपका ये हैसा, किन लवजों में ब्या करें आपका बेस्था, कि आप इस दुनिया में इतने प्यारे मिले, दर्टी पर आपकी पूजा होती रहे, इस पर आपका दे अस किन देरे अना इना ये हैं तर्टी तो, किन लवजों में लजों में लजों में आपकी ये जया है, तो किन लजों में लेन इस तांदे ना इस ब्याख् कभूल यह कह गया टोकरी वाला कि तुम करते रह जाओगे एक तर्पा मौबद यारो उसे कोई ले जाए का सरगाई दोकरी वाला और हो क्या थैंक यू कि आप सभी इतने दूर दूर से पदारे आपने आपका बेच पुरा होने के बावजूद भी कोई देखा कोई डिली से आया कोई आपको नहीं बिदा सकता लेकिन बहुत दूर दूर से चलके आप यहां तक आए इस में टाइम में जबकि आपके रीट की परिक्षा की कुछ लोग तैयरी कर रहे हैं और ग्रेट वास सेकेंड के लिए कुछ तैयरी कर रहे हैं तो आप सभी का हेदे की गेराईयों से बहुत शुक्रिया मुख्य बात यह कि जब नौक्री आपकी लगे गी आपके घरों पे जब राम चारित मानश का पार्ट होगा तो आपको पताईए मैं तुलसी दास बहुत अच्छा मैंने आपको पढ़ाया है तो आप उस समय उसे आगे तक लेके जाएगी मुरे पूरा विस्वास है कि आपने जिस दंग से पढ़ा है उसके बाद कोई भी प्रसन आपसे बाहर जाने वाला नहीं है यह जसन पुने होगा लेकिन इस बार जसन आपकी सफलता आपकी नौकरी के बाद होगा तो आप सभी लोग अच्छ नहीं है के बल बैच के तोर पर विदाई है कौन कहता है कि हमारी जुदाई होगी कौन कहता है कि हमारी जुदाई होगी यह अफवा किसी गैर ने फैलाई होगी कौन कहता है कि हमारी जुदाई होगी यह अफवा किसी गैर ने फैलाई होगी सांसे रहेंगे आपके दिलों म आखी थोड़ी सी जगए तो मैंने बनाई होगी सितारों को आखों में मैंफूज रख लो चारों तरफ राती रात होगी मुशाफिरो तुम भी मुशाफिरे हम भी इसी मोड़ पर फिर मुलाकात होगी थेंक यू अब मौनिका मौनिका के दान्स के साथ ये प्रोग्राम एंड होना है हाँ पहले मौनिका दान्स करेगी और कानल कौन सा है वो मौनिका ही बताएगी एक्शिल में हुआ है बताप्राम हुआ है हुआ है हुआ है झाल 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 भाल बेल्ब लुक एक जिन करें लुक जडरे बेल्ड बुद्ट-ट इज पized इज थक के चा प्याद ट नचो का रेल्ड एघिधंवर है है ब tweet में jewelry अजय का अजय का जी पना माक का झालो कोई दिवा ना कह, कोई पाकल समझता है मगर धरती की बेचैनी को बस बादल समझता है मैं तुझसे दूर कैसा हो तो मुझसे दूर कैसी है ये तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता है यहां सब लोग कहते है में की आँखों में आसू है जो तुझसे तो मोती है जो ना समझे तो पानी है जो तुम समझे तो मोती है अब यह सब प्रोग्राम हो चुका है और मौनिका का डान्स बाकी है और ये खरियानी भी डान्स करती है एडी उठा उठा के है ना वो जो एडी की दमक जो है ना वो ऐसा कुछ डान्स करती है बता रही थी जो भी है आप दांश करें आराम से एंजोई करें और प्रोग्राम पाइंड पूछ दिखा है सवनी जी में चटके जवाई खली अख्रे वेशरी रविदी मत चलाई वह सब कर्दी गव की फैल में बन चटके जवाई व सारे थे वर चठाके मर गाई कर्दददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददददद ममादी चोते रहकरी दर मैं मोरनी वरके चाते रहकरी दर मैं मोरनी वरके चाते सोरखी इंशा रहे गया अबजका घूम अचार चालिया रहा तू मैचल कम अचच अबजका घूम अचार चालिया रहकरी दर मैचल कम अचच ओकरी ओंगे धर रहके मतकरी चात रहे जाना मेरे गोरे गोरे रंग पैसो पियो जचरा पतिया जो मिने देखे सांस जाओए उसे की अचक अबजका घूम अचार चालिया रहकरी दर मैचल कम अच्च अबजका घूम अच्च अबजका घूम अच्च जो मिने देखे सांस जाओए उसे की अच्च अबजका घूम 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 अच्च